एक बार आज हम बात करने वालों एक ऐसे फोन के बारे में जो मिसी रोड पे गीरा हुआ मिला है और मेरे को नहीं पता कि वह यह कौन सा फोन है इसके पीछे रियल मी लिखा हूँ और इसकी स्पेसिकेशन बहुत जादा मैच करती है अपकमिंग रियल मी फोन से तो इसलिए मै इस वीडियो को यह वाला टाइटल कर रहा हूँ सारी बाते डेटियल में करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन के बारे में और इस फोन का जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का है बट हम इसमें ग्रीट फिनिश देखने को मिल जाता है और कहीना को यह रियल मी 3 जैस मेरे को ने बताया रियल मी क्या गरता है बट उनके सारे डिवाइस के हेड़फोन जैक का आउटपुट अल्टीमेट होता है बट यहां पर एक चीज है हेडफोन जैक के साइड में माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है जिसके लिए बाही मैं बताता हूँ इसके तक आगे बात करेंगे और राइट साइड माम में स्पीकर देखने को मिलते हैं और वो बहुत ही अच्छे आउटपुट के साथ आते है नोट 7 से अच्छा आउटपुट मेरे को इसकी स्पीकर्स का लगा तो बागी थिकनिस के बारे में बात करतों हां एर थोड़ा स यह स्पीड वाला fingerprint scanner डाला है, मेरे हाथ में sweat थी और फिर भी इतना ज़ादा accurate तरीके से काम कर रहा था, इसका fingerprint scanner seriously मुझे काफी ज़ादा पसंद आया, और face unlock भी अच्छा काम कर जाता है बट वो जाहतर secure नहीं होते, जाहतर फोनों में secure नहीं होते, अभी software update के बाद L1 आएगा, नहीं तो अभी device के अदर L3 शो हो रहे है, डिजाइन के बारे में यह लास में यह कहना चाहूँगा, Note 7 Pro से compare करो तो इतना premium डिजाइन नहीं है, Note 7 Pro जो है front और back glass के साथ आता है, तो सच में इसकी in hand feeling भी बहुत कमाल की है, और हाई अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो यह लाइक करकर ज़रू जाना है, भड़ी खुशी मिलेगी और subscribe तो करी लो क्योंकि इस phone के ओपर बहुत सारी वीडियो अभी आने वाली है, अब बात करते हैं इस phone की display के बारे में इसमें 6.3 inch की full HD plus resolution के साथ IPS display देखने को मिल जाती है, जो कि Gorilla Glass 5 की protection के साथ आती है, तो यह काफी अच्छी बात है, और अगर मैं बात करूँ इसके bezels के बारे में तो हमें काफी कम देखने को मिल जाते हैं, जितने कम borders होना display में उतनी जादा attractive लगती है और उपर से due drop nose देखने को मिल जाती है, तो वो एक attractive तो बनाती है phone को, और उपर से head और chin भी कम देखने को मिलता है, और वैसे display के overall quality के बारे में बात करते हैं, मुझे काफी पसंद आई, viewing angles भी काफी अच्छे है, corner से दिख जाती है display, saturation हलकी सी कम है और sharpness तो बिल्कुल on point है, तो मुझे display में कोई भी कम ही नहीं लगी और उपर से full HD plus है तो यहाँ पर कोई शिकायत वाली बात ही नहीं है, अब बात करते हैं इस phone के camera के बारे में और क्या camera डाला हुआ है real mean है, इसमें IMX 519 sensor देखने को मिल जाता है, जो की 1 plus 6T में देखने को मिलता है, और 16 plus 5 megapixel case का back camera तो में 16 megapixel वाला 1.7 aperture के साथ आता है, तो आपकी low light performance तो बहुत धासू रहने वाली है, मेरे को नहीं पता real mean है कैसे possible किया है, बट क्या ultimate camera है इस phone का, आप लोग को मैं sample दिखाता हूँ, मैंने काफी condition में इसमें photos कीची है, और हर जगा प्यार इसने मुझे impress की है, daylight में इतने अच्छी इसकी dynamic range है, बहुत अच्छे colors आते हैं, sharpness बिल्कुल on point रहती है, low light में कम से कम noise रहती है, और अच्छी बात तो यह कि artificial lighting condition में exposure काफी अच्छे से maintain कर लेता है, तो अभी मुझे इस phone को compare करना है, note 7 pro से, तब समझ आएगा कि बहुत का camera जाद अच्छा है, और वो मैं 100% लेकर आऊँगा, तो subscribe करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, और camera UI के बारे हम बात करें, तो बड़ी simple सी UI है, बट सारे features देखने को मिल जाता है कि portrait mode, expert mode भी है, panorama है, night scape है, और slow motion भी देखने को मिल जाता है, time lapse है, 4K का support भी है, और HDR तो देखने को मिली जाता है, और आप सुनके shock हो सकते होगी, हमें इसमें 25 megapixel का front camera देखने हो मिलता है, F2.0 aperture के साथ, इसके भी आप लोग को थोड़ी पुछ सेंपल दिखाता हूँ, क्या कमाल की photos आई है, front camera से, इतनी sharp selfies है, portrait mode में एस detection भी काफी अच्छी काम कर रही है, overall मेरे को photos की quality है काफी अच्छी अभी ये video record हो रही है, इस phone के back camera से और EIS है, इसके अंदर exposure भी अच्छा कासा maintain की है, colors भी काफी अच्छे आ रहे है, focusing की बात कर तो काफी fast focus करता है यार ये, एकदम से इसके आगे phone लेकर आओ, तो on the spot focus होता है, तो महला बहुत ही अच्छी focus की mechanism है इसके अंदर, exposure की बात क और focusing की कोई खास problem भी नहीं है, और ये record हो रही है, इसके front camera से, और मेरे को 25 megapixel का front camera सुनकर ही हरानी हुई, और काफी अच्छी quality इसमें आ रही है, और video stable भी है, तो आप इससे vlogging भी कर सकते हो, कुछ भी को exposure भी अच्छा maintain कर रहे है, और skin tone भी काफी अच्छी आ रहे हलकी सी beaut काफी जादा मेरे के बारे मेरे लासमी यही करना चाहूंगा क्या ultimate camera है, इसका मैं speechless इस टाइम पर और मेरे को कहना पड़ेगा कि रियल मी ने काफी जादा मेहनत करी है, बट काश हर इसका design भी premium होता ना तो perfect phone हो जाता ही, अब बात करते है, इस phone की performance के बारे में स्नैप्रग 7 Pro से बेटर इसकी speed है, खासकर ride speed और इसमें हमें LPDDR 4X RAM देखने को मिल जाती है, और अगर मैं बात करूं Android optimization के बारे मेरे को app loading time काफी कम था, और सीधी बात तो ऐसे है कि मेरे को Color OS नहीं पसंद, इसमें Color OS 6.0 देखने को मिल जाती है, जो कि Android Pi के साथ आता है, तो हाँ बात क Snapdragon 710 काफी efficient chip set है, तो यह कम से कम heat करता है, और अगर मैं सो compare करूं, जो Note 7 Pro में देखने में मिलता है Snapdragon 675, तो Snapdragon 675 का CPU बेटर है 710 से, बट स्टिल मेरे को 710 की performance काफी अच्छी लगी, अब कोई भी phone खरीते हो, आपको performance में कमी तो at least नहीं आने वाली, हो सकता है कि आपको UI किसी एक की पसंदा है, मेरे को personally MIUI पसंदा है, बट भाई कुछ भी को phone काफी अच्छा बनाया है, अब बात करते है इस phone के बैटरी के बार में और यहां पर रियल्मी तगडी इंप्रूव्मेंट की है, 4045MH के हमें बैटरी देखने हो मिलती है, जो कि Note 7 Pro से जादा है, बट डिस इस सीज को बैलेंस करने के लिए, रियल्मी ने बॉक्स में हमें 5V 2A का चार्जर दिया है, तो यह हज से जादा अमेजिंग बात मेरे को लगी, और मैं कई ना तो कहीं इंप्रेस हूँ, और अगर आम बात करूब बैटरी बैटरी बार में तो अभी मेरे को बहुत अच्छ और इसका केमरे ने मेरे को हज से जादा इंप्रेस कर दिया है, बट मेको एक ही शिकायत है, काश इसका डिजाइन भी थोड़ा सा और प्रीमियम कर दिया होता ना, तो नोट 7 प्रो लिटरली किल हो जाता, वो ही है, माइकर वी पोर्ट हो सकता है, कावसर लोगों को पसंद बट यार, स्टिल हमें इसमें अच्छी खासी वोग फ्लैस चार्जिंग देखने को मिल जाती है, तो हमें और क्या चाहिए, और यहां पर वीडियो खतम जाती है, अगर आपको पसंद आई होनों तो यार प्लीज लाइक करकर ज़रू जाना, मुझे बड़ी खुशी और सब्सक्राइब करके हमारी टेगिंग को जोईन करें हम लोग क्वाल्टी ब्री रखते हैं, अगरे मिलते हैं, तैंक्स वाच्छे,